anaconda दलदलों और धीमी गति से बहने वाली नदियों में पाए जाते हैं। anaconda के लिए अप्रैल और मई प्रजनन का मौसम होता है, जिसके बाद मादा anaconda छह महीने बाद 20 से 40 युवा anaconda को जन्म देती है। वसंत ऋतु के दौरान मादा anaconda एक गंध का उत्सर्जन करती है जो नर anaconda को आकर्षित करती है। इनका प्रजनन पानी के पास होता है, जो लंबे समय तक चल सकता है। गर्भवती होने के बाद मादा anaconda काम नहीं करती है, क्योंकि इससे चोट लगने का खतरा रहता है। मादा anaconda अंडे नहीं देती है, बल्कि बच्चे को जन्म देती है। इनका गर्भकाल लगभग छः से सात महीने का होता है। anaconda के बच्चे दो फीट लंबे होते हैं और वे पैदा होने के समय से ही व्यक्तिगत जीवन जीने में सक्षम होते हैं। anaconda 30 फीट तक लंबा और 550 पाउंड तक वजन का हो सकता है। मादाएं नर anaconda से बड़ी होती हैं। anaconda अपने पूरे जीवन में लगातार बढ़ता ही रहता है। anaconda खाने के लिए सुअर, हिरण, छोटे मगरमच्छ, पक्षी, मछली और अन्य जानवरों का शिकार करते हैं। एक बड़े जानवर को खाने के बाद anaconda को लंबे समय तक भोजन की आवश्यकता नहीं होती है और वह हफ्तों तक आराम करता है। anaconda एक निशाचर जानवर है, जिसका अर्थ है कि यह रात में शिकार करता है। पृथ्वी पर रहने वाले सभी सांपों के दांत होते हैं और वे अपने दांतों का इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन anaconda अपने दांतों का इस्तेमाल शिकार को पकड़ने के लिए नहीं करता है। सभी anaconda के सिर के अग्रभाग पर नथुने और आंखें होती हैं, जिससे वह पानी के ऊपरी सतह पर देखने में सक्षम होते हैं, जबकि उनका ज़्यादातर शरीर जलमग्न होता है। कुछ सांस लेने के लिए सतह पर आने से पहले anaconda 10 मिनट तक पानी के नीचे रह सकता है। anaconda में भी अधिकांश सांपों की तरह मुंह के ऊपरी जबड़े पर दांतों की चार पंक्तियां होती हैं। anaconda जमीन पर और पानी में शिकार करता है, लेकिन यह अपना अधिकांश जीवन पानी में बिताता है, जहां यह अधिक आसानी से और फुर्ती से चलता है।